नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आशमा हाजिर हुई हूँ आपके अपने चैनल बातें किताबों की में। दोस्तों, मैं आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आपको किताबें पढ़ने का शौक़ है तो ये चैनल आप ही के लिए है, क्योंकि यहाँ पर मैं किताबों से संबंधित जो मेरे द्वारा पढ़ी गई हैं, उनसे संबंधित बातें मैं करती हूँ। दोस्तों, आज हम एक लघु उपन्यास की चर्चा करेंगे, जिसे मैंने हाल ही में पढ़ा। बहुत ही मार्मिक उपन्यास है, जिसका नाम है त्यागपत्र। जी हाँ दोस्तों, त्यागपत्र। जैनेन्द्र जी का यह तीसरा उपन्यास है, इसी पर हम आज चर्चा करेंगे। उससे पहले मनोविश्लेषणवादी लेखक जैनेन्द्र जी के बारे में थोड़ा बहुत जान लेते हैं। प्रेमचंदोत्तर उपन्यासकारों में जैनेंद्र कुमार जी का विशिष्ट स्थान है। हिंदी उपन्यास के इतिहास में मनोविश्लेषणात्मक परंपरा के ये प्रवर्तक भी माने जाते हैं। इनका जन्म 1905 ईस्वी में उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ ज़िले के कौड़ियागंज में हुआ। इनके उपन्यासों की अगर हम बात करें तो परख, सुनीता, त्यागपत्र, कल्याणी, विवर्त, सुखदा, व्यतीत, जयवर्धन। इसके अलावा इन्होंने कई कहानी संग्रह लिखे हैं, जिनमें से फांसी, वातायन, नीलम देश की राजकन्या, दो चिड़िया, पाजेब आदि। इसके अलावा इन्होंने निबंध साहित्य में भी अपनी लेखनी चलाई है। इनके उपन्यास मुक्तिबोध को साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी नवाजा गया है। त्यागपत्र जैनेन्द्र जी की तीसरी औपन्यासिक कृति है। इसका प्रकाशन उन्नीस सौ सैंतीस में हुआ। इस उपन्यास का अनुवाद भारत के अनेक भाषाओं में, साथ ही विदेशी भाषाओं में भी हो चुका है। दोस्तों, त्यागपत्र उपन्यास का प्रारंभ या उपन्यास सर एम दयाल जो चीफ जज थे और जो अपनी जज की पद को त्याग कर हरिद्वार में विरक्त जीवन बिता रहे थे, उनके मृत्यु के पश्चात मिले हुए उनके पत्रों को ही उपन्यास के रूप में उतारने का प्रयास शायद जैनेन्द्र जी ने किया है। जैसे मैंने दोस्तों आपसे बताया कि त्यागपत्र एक लघु उपन्यास है और इसके, इस उपन्यास के कहानी का प्रारंभ जो प्रमोद नामक एक जज के त्याग पत्र यानी इस्तीफे से होता है। उसने ऐसा क्यों किया, वो इस बात को हमें आत्मकथात्मक संस्मरण के रूप में बताने की कोशिश करता है।
प्रमोद के माध्यम से उपन्यासकार कहलवाते हैं कि बचपन में हम सभी के जीवन में ऐसे कई रिश्ते होते हैं जिनसे हम बहुत नज़दीक होते हैं। उस वक्त हमें लगता है कि हम उन लोगों से कभी दूर नहीं होंगे, लेकिन वक्त गुजरने के साथ जैसे जैसे हम बड़े होते हैं, हम उनसे दूर होते चले जाते हैं। वो भी अपने जीवन में व्यस्त हो जाते हैं और हम भी। मुझे लगता है ऐसा हर किसी ने अनुभव किया होगा। प्रमोद और उसकी बुआ के बीच में भी ऐसा ही संबंध था। उसकी बुआ मृणाल उससे पाँच साल बड़ी हैं। उनके बीच बुआ भतीजे के रिश्ते से ज़्यादा दोस्ती का रिश्ता था। मृणाल के माता पिता इस दुनिया में नहीं थे। वो अपने भाई और भाभी के देखरेख में रहती है। प्रमोद उसके भैया भाभी का इकलौता संतान है। कॉलेज की पढ़ाई के दौरान मृणाल अपनी सहेली शीला के भाई से प्रेम करती है। इसका खुलासा होने पर उसकी भाभी उसे बुरी तरीके से पीटती है। और उसका विवाह एक अधेड़ उम्र के व्यक्ति के साथ कर दिया जाता है। मृणाल अपने पूर्व प्रेम संबंध के बारे में अपने पति को बता देती है, लेकिन उसका पति उसे घर से बाहर निकाल देता है। मृणाल वापस अपने मायके नहीं जाती। उसकी दशा देखकर एक कोयले का व्यापारी यानी बनिया उसे आश्रय देता है। बदले में मृणाल को उसकी वासना का शिकार होना पड़ता है। कुछ समय पश्चात वो मृणाल को छोड़ देता है। मृणाल गर्भवती हो जाती है। प्रसूति के लिए मिशनरी अस्पताल पहुँच जाती है। वहाँ पर वो एक बच्चे को जन्म देती है जो दस दिनों, दिन के पश्चात मर जाती है। मिशनरियों द्वारा उसे धर्म परिवर्तन का प्रलोभन मिलता है, लेकिन धर्म परिवर्तन का प्रस्ताव वो टुकरा देती है। फिर से मृणाल की ज़िंदगी रास्ते पर आ जाती है। इसी बीच प्रमोद के विवाह की बातें चलती हैं। प्रमोद की माँ उसके लिए सुशिक्षित कन्या राजनंदिनी के साथ उसका विवाह करना चाहती हैं। प्रमोद राजनंदिनी के परिवार से मिलने जाता है। वहाँ पर उस परिवार के बच्चों को पढ़ाती हुई मृणाल उसे दिखाई देती है। मृणाल और प्रमोद के बारे में प्रमोद विस्तृत जानकारी उस राजनंदिनी के पिता डॉक्टर साहब को दे देता है। इस बात को जानकर राजनंदिनी के पिता को कोई आपत्ति नहीं होती, लेकिन प्रमोद की सास और बिरादरी के लोगों को इस रिश्ते से आपत्ति होती है और यह रिश्ता टूट जाता है। इस रिश्ते के टूटने से प्रमोद को दुख भी होता है क्योंकि उसे राजनंदिनी पसंद थी। रिश्ता टूटने के बाद भी डॉक्टर साहब प्रमोद से पत्र व्यवहार जारी रखते हैं। आगे जाकर उन्हीं की बदौलत राजनंदिनी का विवाह टूटने की खबर भी प्रमोद को मिल जाती है।
मृणाल उस जगह से चली जाती है और रिश्ता टूटने का पूर्ण दोष वो अपने आप को दे देती है। इसके पश्चात मृणाल समाज के निम्न स्तर के लोगों के बीच पहुँचती है और घातक बीमारी से पीड़ित हो जाती है। अंतिम बार प्रमोद उनसे मिलता है, तब वो पेशे से वकील बन चुका होता है। बुआ उसकी छोटी सी कोठरी में पड़ी हैं, उनके पास इलाज के लिए कोई व्यवस्था नहीं थी। बुआ ने उसे पत्र भेजकर बुलाया था। वो बुआ को अपने साथ घर लेकर जाना चाहता है, पर बुआ नहीं मानती। वो सिर्फ उनसे थोड़ा बहुत खर्चे के लिए रुपये मांगती हैं। प्रमोद बुआ जी को यानी मृणाल को अस्पताल ले जाने की ज़िद करता है, लेकिन वो नहीं मानती। बुआ से नाराज़ होकर वो वहाँ से वापस आ जाता है। अंततः अत्यधिक पीड़ा के साथ मृणाल की मृत्यु हो जाती है। दोस्तों, प्रमोद को उसके बुआ की मृत्यु की खबर सुनकर इतना ज़्यादा आघात लगता है कि वो सोचता है कि वो अपने बुआ के जीवन के साथ न्याय नहीं कर सका और इसी कारण वो जज की पद से त्याग पत्र दे देता है। दोस्तों, इस उपन्यास की कहानी तो इतनी ही है, पर यह उपन्यास हमारे मन में कई सारे सवाल छोड़कर जाता है। प्रमोद की बात करें तो प्रमोद मृणाल के दुर्भाग्य पर अपना सर्वस्व लगाना चाहता था, पर वक्त के साथ उसका मन भी कहीं ना कहीं दुविधा में पड़ जाता है। बुआ की मृत्यु के पश्चात उसे लगता है कि उसने बुआ को मनाने की पूर्ण रूप से शायद कोशिश नहीं की। वह समाज से या सामाजिक विचारों से कहीं ना कहीं अपने आप को मुक्त ही नहीं कर पाया। वहीं हम मृणाल की बात करें तो मृणाल समाज की मर्यादाओं को तोड़ना भी नहीं चाहती है और ना ही वो उन मर्यादाओं में बंधकर जीना चाहती है। कुल मिलाकर उसे स्त्री धर्म में संपूर्ण विश्वास है। तो दोस्तों, ये था मेरे द्वारा जैनेंद्र जी के उपन्यास त्यागपत्र को पढ़ने के पश्चात जो विचार मेरे मन में चले हैं उसको मैंने यहाँ बताया है, आपके सम्मुख रखा है। और दोस्तों, आपने इस उपन्यास को अगर पहले से ही पढ़ रखा है तो मुझे बता सकते हैं आपको इस उपन्यास को पढ़ने के पश्चात क्या भाव आपके मन में उठे, ये भी बता सकते हैं। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ये उपन्यास के रिव्यू आपको कैसा लगा। और कृपया करके मेरे वीडियो को अंत तक देखिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब का बटन भी ज़रूर क्लिक कीजिएगा। अगले वीडियो के साथ फिर से मैं हाजिर हो जाऊंगी, तब तक के लिए पढ़ते रहिए।